दोस्तों हर इंसान चाहता है कि उसके पास में अच्छी हेल्थ हो लेकिन दुख की बात तो ये है कि आजकल के बिगड़ते खानपाम और अनहाईजिनिक हैबिट्स के कारण बहुती कम लोग ऐसे हैं जिनके पास में अच्छा स्वास्ते हैं वर्ल्ड हेल्थ और्गनाईजेशन यानि डबलू अच्छों के द्वारा जारी की गई हेल्थ रिपोर्ट के नुसार बारत अच्छी सेहत के मामले में 195 देसों में 145 वे स्थान पर है इंडिया की रेंकिंग हेल्थ के मामले में इतनी डाउन होने का एक मुख्य कारण हाईजीन संबंदित मिस्टेक्स हैं मात्मा गोतम बुद्ध ने का था कि जिसके पास अच्छी हेल्थ नहीं है उसके पास सब कुछ होने के बाद भी कुछ नहीं है आज कल की भागदोर भरी जिंदगी में लोग रोजाना कुछ ऐसी छोटी छोटी गलतियां कर देते हैं जिससे उनकी हेल्थ पर काफी बुरा परवाव पड़ता है और वक्त निकलने के बाद वो कहते हैं का आज मुझे इन हाईजीन मिस्टेक्स के बारे में पहले किसी ने बताया होता तो शायद आज मेरी बोड़ी हेल्थी होती तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ most common hygiene mistakes के बार में discuss करूँगा तो अगर आप भी चाहते हो कि आपके पास अच्छी health हो, आप हमेशा स्वस्त रहें, आपको किसी भी hospital में जाने की जुर्रती ना पड़े, तो इस वीडियो को end तक जरूर देखना दोस्तों बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, कई सारे लोगों को ठंडा पानी पीने की आदत होती है, लेकिन मा आपको बता दूँ कि freeze का ठंडा पानी पीने के बाद आपके शरीर की 72% calories burn हो जाती है, दरसल जब आप ठंडा पानी पीते हो, तो आपके शरीर को उसे वापिस से गरम करना पड़ता है, पानी को नोर्मल टेंपरेचर तक लाने में आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को काफी मेनत करनी पड़ती है, कोई भी चीज तभी डाइजेस्ट हो पाती है, जब उसका टेंपरेचर नोर्मल हो, ना जएदा ठंडा ना जएदा गरम, आयूर्वे इसलिए हमेशा कोशिश करने चाहिए, कि जो पानी आप पी रहे हो, वो ना तु ज़्यादा ठंडा हो, वो ना ही ज़्यादा गरम दोस्तों, आयूर्वेद में कहा गया है, कि पेट से ही सारी बिमारियों का जनम होता है, बहुत सारे लोगों की आदत होती है, कि वो खाना खाने के तुरंत बाद पानी पीते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ऐसा करने से आपके डाइजेस्टिव सिस्टम यानि पाच जेस्टिव जूस, डाइल्यूट यानि पतला होने लगता है, और बोजन सही से पच नहीं पाता है, छोटी आंत पोशक तत्वों को अवशोशित यानि अब्जोर्ब नहीं कर पाती है, तो ओवर ओल इससे आपकी हेल्थ पर बहुत बुरा परवाव पड़ता है, तो अगल एक्सपर्ड्स के अनुसार आपको परते एक दो महीने में अपने टूथ ब्रश को बदल लेना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोग तब तक टूथ ब्रश को नहीं बदलते, जब तक कि उसकी जी जान ना निकल जाए, जब आप लंबे समय तक एक ही टूथ ब्रश का उप्य परती ही जा रही है, और इस प्रोब्लम के पीछे कई न कई हमारी इस अन हाईजिनिक हैबिट का भी हाथ है, कहा जाता है कि सोने के दो गंटे पहले ही हमें डिनर कर लेना चाहिए, लेकिन आज भी कई सारे लोग जाने अन जाने में ये गल्ती कर देते हैं, दरसल जब आप खाना काने के तुरंत बाद सो जाते हो, तो इससे भोजन जो है वो आमाशय से उपर आहर नली में आ जाता है, और इसके साथ ही पाचन क्रिया भी मंद हो जाती है, जिसके परिणाम सुरूप सीने में जलन, मोटापा और कई तरह की अन्ने हेल्थ प्रोब्लम्स देखने को म मोबाइल फोन और किसी इलेक्रिक डिवाइस के रिमोट में एक करोड से भी ज्यादा माइकरो बैक्टीरिया मोजूद होते हैं, जो अगर आपकी बोडी में एंटर कर जाएं, तो आपके परतिरक्षा तंतर को, इम्यून सिस्टम को कमजोर बना सकते हैं, इसलिए आपको र कभी नहीं करनी है, हाथ पूंचने के लिए अलग कपड़ा होना चाहिए, एक ही टॉवल का उपयोग मल्टिपल कामों में ना करें, नमबर टू, क्लीनिंग दा फेस इन रोंग मैनर, दोस्तों फेस यानि चेरे को साफ करने का भी एक प्रोपर तरीका होता है, बहुत से लो 1. Don't brushing teeth at night अगर आप ये गलतियां बार बार दोराते हो, तो इसका खामियाजा आपको फ्यूजर में भुगतना पड़ेगा, तो दोस्तों आज की वीडियों बस इतना ही, अगर आपको ये वीडियो हेल्फुल लगा, तो इसे लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेर करे और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रैस करना, बेल को न मत भूलना, तेंक यू सो मच पूर वाचिंग, टेक केर, लव यू ओल, ओल दे बेस्ट